क्या आपने कभी रात के आकाश में अरोरा की चमकदार, नाचती हुई रोशनी देखी है? आप उत्तरी या दक्षिणी ध्रुव के जितना करीब होंगे, इस अद्भुत दृश्य को देखने की संभावना उतनी ही अधिक होगी। उत्तरी गोलार्ध में इसे अरोरा बोरेलिस या उत्तरी रोशनी कहा जाता है, दक्षिणी गोलार्ध में इसे Aurora ऑस्ट्रेलिस या दक्षिणी रोशनी कहा जाता है। अरोरा सूर्य और पृथ्वी के वायुमंडल के बीच एक प्राकृतिक संपर्क है। हमारा सूर्य एक तेज सौर हवा उत्पन्न करता है, जो हर सेकंड लगभग 10 लाख टन अत्यधिक गर्म प्लाज्मा, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और अन्य कण को सूर्य से दूर ले जाती है। पृथ्वी का मैग्नेटोस्फीयर एक ढाल की तरह काम करता है, जो हमें इस निरंतर सौर हवा से बचाता है। इसे पृथ्वी के चारों ओर विक्षेपित करता है। सौर तूफान के दौरान, जैसे कि सौर ज्वाला या कोरोनल मास इजेक्शन, सौर हवा के हिस्से के रूप में बड़ी मात्रा में प्लाज्मा उच्च गति से अंतरिक्ष में फेंकता है। जब यह अतिरिक्त सौर ऊर्जा पृथ्वी के मैग्नेटोस्फीयर से टकराती है तो कुछ विद्युत आवेशित कण उत्तरी और दक्षिणी ध्रुवों पर मजबूत चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं से नीचे चले जाते हैं और पृथ्वी के वायुमंडल में फंस जाते हैं। ये कण उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर उछलते हैं और फिर वापस आते हैं और जाते समय पृथ्वी के वायुमंडल में अणुओं में ऊर्जा स्थानांतरित करते हैं। जब ये ऊर्जावान अणु अपनी अतिरिक्त ऊर्जा छोड़ते हैं तो अरोरा की रंगीन, चमकती रोशनी उत्पन्न होती है। Aurora पृथ्वी की ऊपरी वायुमंडल परतों में से एक थर्मोस्फीयर के भीतर होता है। यहाँ फंसे सौर कण विभिन्न प्रकार के गैस अणुओं, ज्यादातर नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के साथ संपर्क करते हैं, जिसके परिणामस्वरूप प्रकाश का अनोखा रंगीन प्रदर्शन होता है। ऑक्सीजन हरी और लाल रोशनी देती है, जबकि नाइट्रोजन नीली और लाल बैंगनी चमकती है। हरे रंग का अरोरा सबसे अधिक बार होता है, जो कम ऊंचाई 100 से 300 किमी या बासठ से 180 मील के बीच पर ऑक्सीजन अणुओं के साथ बातचीत के परिणामस्वरूप बनता है, जबकि कम आम तौर पर होने वाला लाल अरोरा अधिक ऊंचाई 300 किलोमीटर या 180 मील से ऊपर पर बातचीत के कारण बनता है। अरोरा ने पूरे समय मनुष्यों को प्रसन्न और प्रेरित किया है। अरोरा से जुड़ा पृथ्वी पर एकमात्र महत्वपूर्ण प्रभाव रेडियो संचार में संभावित व्यवधान है, क्योंकि सूर्य से आवेशित कण पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र में गड़बड़ी पैदा करते हैं। जब चुंबकीय विक्षोभ विशेष रूप से मजबूत होता है तो अरोरा को कभी-कभी ध्रुवों से दूर मध्य अक्षांश स्थानों में देखा जा सकता है। अन्य ग्रहों में भी अरोरा हैं। पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह नहीं है जो ध्रुवीय ध्रुवों का अनुभव करता है। वायुमंडल और चुंबकीय क्षेत्र वाले किसी भी ग्रह में अरोरा होने की संभावना है। शनि और बृहस्पति पर शानदार अरोरा देखे गए हैं।